मैं उसे हमेशा बच्चों की तरह देखा था, लेकिन आज वह सत्रह साल की बच्ची सज धज कर मेरे कमरे में मेरी दुल्हन बनकर बैठी थी। मैं तय कर चुका था, जब तक वह बीस साल की नहीं हो जाती मैं उसके करीब नहीं जाऊंगा। आज महामारी की वजह से उसकी पेट में बहुत दर्द हो रहा था और मैं उसे बच्चों की तरह संभाल रहा था। कॉलेज ख़त्म होने के बाद मैं आगे की पढ़ाई के लिए अपनी मौसी के घर पढ़ने मुंबई आ गया था। उनके पति का कुछ साल पहले ही देहांत हो गया था। वह मेरी सगी मौसी थी नहीं थी, वह मेरी मामी की बहन की लड़की थी। मेरी माँ और वह बचपन की अच्छी दोस्त थी। बचपन का प्यार अभी तक बना हुआ था। मोनिका उनकी इकलौती बेटी थी। मैं उसे उम्र में बारह साल बड़ा था। मेरे लिए तो बच्ची ही थी। मैं उसे हमेशा बच्चों की तरह देखा था, लेकिन आज वह सत्रह साल की बच्ची मेरे कमरे में मेरी दुल्हन बनकर मेरा इंतजार कर रही थी। मैंने कभी नहीं सोचा था कि वह मेरी पत्नी बनेगी और मैं यहाँ बाहर हॉल में बैठा सोच रहा था कि कमरे में जाऊं या नहीं। मैं कैसे कैसे लड़की के साथ संबंध बना सकता हूँ जिसे अभी ठीक से शादी का मतलब ही पता नहीं था। मैं बचपन से मोनिका को जानता था, वह बहुत ही सीधी और मासूम लड़की थी। माँ ने भी मौसी के मुसीबत में फंसा दिया, लेकिन अब जाना तो पड़ेगा ही, वरना माँ ने मुझे यूं बाहर हॉल में देख लिया तो फिर से नाराज हो जाएगी। लेकिन मैंने फैसला कर दिया लिया था, जब तक वह बीस साल की नहीं हो जाती मैं उसके साथ कोई संबंध नहीं बनाऊंगा। यह सोचकर मैं कमरे में चला गया। मैं सोच रहा था वह दुल्हन के जोड़े में सर झुकाए बैठी मेरा इंतजार कर रही होगी, लेकिन वह तो बेफिक्र होकर गहरी नींद में सोई हुई थी। उसने हाथों में गुड़िया दबा कर रखी हुई थी। यह देखकर मुझे हंसी आ गई, मानो कि ये उसकी शादी की उम्र नहीं थी, लेकिन अब उसकी गुड्डे गुड़िया के साथ खेलने की भी उम्र नहीं थी। मैंने उस गुड़िया को उसके हाथों से लेकर अपने पास के टेबल पर रख दिया और उसे उसके बगल में जाकर लेट गया। मैं सोच रहा था, अचानक मौसी के हादसे में हुई मौत ने मोनिका को इस पूरी दुनिया में अकेला कर दिया था। उनकी मौत के बाद मोनिका को अपने घर ले आई माँ वो शुरू से ही मोनिका बहुत पसंद थी। वह नहीं चाहती थी कि मोनिका की शादी किसी गलत घर में हो जाए, इसलिए मेरे ना चाहते हुए भी उन्होंने मेरी शादी मोनिका से करवा दी। वह देखने में बहुत ही खूबसूरत और मासूम थी, लेकिन यह उसकी पढ़ने लिखने की उम्र थी, न कि शादी करने की। अचानक मैंने आंख खोली तो मोनिका गुस्से में मुझे घूर रही थी। क्या हुआ, क्या देख रही हो? तुमने मेरी गुड़िया कहाँ रखी है? मेरी शादी तुमसे हो गई, इसका यह मतलब नहीं है कि मेरी गुड़िया भी तुम्हारी हो गई। उसकी यह बात सुनकर मैं अपना माथा पकड़ लिया और बराबर की टेबल से गुड़िया उठाकर उसे दे दी। वह गुड़िया को अपने सीने से चिपका कर दूसरी तरफ मुंह करके सो गई। रात में बहुत देर से आंख लगी थी। सुबह ग्यारह बजे सो कर उठा तो बिस्तर पर नहीं थी। कमरे से बाहर गया तो पापा हॉल में बैठकर अखबार पढ़ रहे थे और मम्मी रसोई में नाश्ता बना रही थी, लेकिन मोनिका कहीं नजर नहीं आई। उसे ढूंढता हुआ मैं बाहर आंगन में गया तो देखा वह आंगन में बैठी थी। उसने घुटनों तक की लोअर टी शर्ट पहनी हुई थी। मैं सोचने लगा, अपनी नई नवेली दुल्हन से उम्मीद करते हैं कि शादी के अगले दिन वह सूट पहनकर सज संवर कर हाथों में चाय का कप लेकर जगाने आएगी, लेकिन मेरी दुल्हन लोअर टी शर्ट पहनकर आंगन में बैठी है। मैंने पास जाकर उसे कहा, यह क्या पहना हुआ है तुमने? कोई ढंग का सूट नहीं है तुम्हारे पास? क्यों, इसमें क्या बुराई है? यह तो मेरी सबसे पसंदीदा लोअर टी शर्ट है। इतने में माँ ने हम दोनों को नाश्ते के लिए आवाज़ लगा दी। सब बैठकर नाश्ता कर रहे थे, लेकिन वह किसी भुक्खड़ की तरह एक के बाद एक छह परांठे खा चुकी थी। यह देखकर मैं हैरान रह गया। देखने में वह फूलों की तरह नाजुक लगती थी और कमर तो इतनी पतली कि मेरे हाथ में समा जाई। लेकिन अभी तो ये शुरुआत थी, अभी तो आगे बहुत कुछ देखना बाकी था। हमारी शादी को तीस दिन बीत चुके थे, लेकिन आज भी वह हर रात सोने से पहले कोई ना कोई अजीब सा टॉपिक लेकर मुझसे सवाल करने लगती थी। मैं लैपटॉप पर ऑफिस का कोई ज़रूरी काम कर रहा था, लेकिन वह बार बार मुझसे फालतू के सवाल पूछ रही थी और मैं हाँ हूँ मैं कहकर इसे टाल रहा था। लेकिन तभी अचानक उसने मेरा लैपटॉप मेरे हाथ से छीन लिया। उसकी इस हरकत से मुझे बहुत गुस्सा आया और मैं उस पर चिल्ला पड़ा। मेरी आवाज़ सुनकर वह बहुत डर गई और भागकर बेड के नीचे छुप गई। कुछ देर बाद मुझे अपनी इस हरकत पर बहुत पछतावा हुआ। आखिर क्या चल रहा चल जाता अगर मैं उसकी बात सुन लेता, या उसकी कोई दोस्त भी नहीं है जिससे वो बात कर सके। मैं जाकर बेड के नीचे उसे वहां से निकाल लाया। वह नीचे फर्श पर बैठकर रो रही थी। मुझे गलती हो गई, आइंदा फिर कभी नहीं चिल्लाऊंगा, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। उसे रोता देख मुझे बहुत बुरा लगा था। आंसू पोंछते हुए वह बोली, दोनों कान पकड़कर माफ़ी मांगो, यह लो। दोनों कान पकड़े। यह देखकर वह हल्का सा मुस्कुरा दी। मुझे कई बार उसकी बातें बहुत अजीब सी लगती थी और कई बार उसे भी बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आता, लेकिन उससे भी ज़्यादा अजीब बात यह थी कि अगर वह खामोश हो जाया करती तो मेरा मन बेचैन हो जाता था। आज सुबह उसे पगली ने प्रेस करने के चक्कर में मेरी नई पैंट जला दी। इससे पहले कि मैं उसे कुछ कहता, वह फूट फूट कर रोने लगी। मैंने कहा, इसके लिए इतना रोने की क्या ज़रूरत है? मेरे पास कपड़ों की कमी नहीं है, आज कोई और पैंट पहन लूँगा। यह सुनकर अचानक हंसने लगी। अभी जो जितना रो रही थी वह सब क्या मगरमच्छ के आंसू थे? एक शाम मैं घर आया तो वह फिल्म देख रही थी। मुझे देखकर मेरे पास आकर बोली, क्या आज कहीं बाहर घूमने चलें?
बाहर मौसम भी कितना अच्छा हो रहा है, लगता है बारिश होने वाली है। दोनों हाथों में हाथ डालकर घूमेंगे। ओह मैडम, खुद को फिल्म की हीरोइन समझ रही है? वह चिढ़ते हुए बोली, क्यों, क्या कमी है मुझमें? मैं बिना मेकअप इस हीरोइन से ज़्यादा सुंदर दिखती हूँ। उसकी यह बात सुनकर मैं ज़ोर से हंस पड़ा। अच्छा ठीक है, जाओ जाकर तैयार हो जाओ, घूमने चलते हैं, लेकिन ढंग के कपड़े पहनकर चलना, यह बच्चों की तरह लोअर टी शर्ट पहनकर मत आ जाना। लेकिन मेरे पास तो एक भी सूट नहीं है। ठीक है, तो आज सबसे पहले तुम्हारे लिए कुछ ढंग के कपड़े खरीदने चलते हैं। यह बोलकर हम लोग मॉल में चले गए। वहाँ मैंने उसके लिए काफ़ी सारे कपड़े खरीदे। उनमें से एक लाल रंग का सूट पहनकर जब वह मेरे सामने आई तो उसे देखकर मेरे होश उड़ गए। सचमुच उसे फिल्म की हीरोइन उसके आगे कुछ भी नहीं थी। हंसती हुई उसकी आंखें खुद ही बंद हो जाया करती। उसके खुले बाल जिन्हें वह बांधने की नाकामयाब कोशिश कर रही थी और उसकी काली आंखें मानो मुझे अपनी तरफ खींच रही थी। आज उसकी खूबसूरती में खोया जा रहा था। कैसे लग रही हूँ मैं? उसने पूछा। मैं उसे जवाब तो देना चाहता था, लेकिन शायद वक्त के हाथों मजबूर था। चाह कर भी उसे अपने एहसास के बारे में बता नहीं सकता था। मैं बस उसे इतना ही बोल पाया, तुम सूट पहना करो, तुम सूट पर बहुत सुंदर लगती हो। रात में हम घर देर से पहुंचे, लेकिन कल संडे था, इसलिए ऑफिस जाने की भी कोई फिक्र नहीं थी। मैं जाकर बेड पर लेट गया और रिमोट के बटन दबाने लगा। बार बार उसका वह मासूम चेहरा मेरी आंखों के सामने बार बार आ रहा था और यही सोच रहा था कि
सूट में उसका पतला बदन, जिसे आज मैंने पहली बार देखा था, काश कि इसकी उम्र उन्नीस बीस साल होती तो मैं खुशी खुशी उसके करीब जा सकता था। लेकिन अभी तो वह पगली भी कहाँ पति पत्नी के रिश्ते को समझती है। उसकी नादानी पर मुझे प्यार भी आता और गुस्सा भी। तीन दिन बाद अचानक किसी के रोने की आवाज़ से मेरी आंखें खुली। लाइट जलाकर देखा तो मोनिका पेट पकड़कर बैठी रो रही थी। मेरे पूछने पर पहले तो उसने कुछ नहीं बताया, लेकिन मेरे बार बार पूछने पर वह नज़र झुकाकर बोली कि मुझे माहवारी हो रही है, आज पहला ही दिन है, इसलिए पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। मैं कुछ कर सकता हूँ क्या तुम्हारे लिए? तुम कोई दवा लेती हो तो मुझे बताओ, मैं अभी जाकर ले आऊँगा। इस दर्द की कोई दवा नहीं है, यह तो हर लड़की को झेलना ही पड़ता है, तुम सो जाओ। लेकिन उसकी हालत देखकर अब मुझे भी कहाँ नींद आने वाली थी। मैंने दर्द में उसका ध्यान भटकाने के लिए फ़ोन चला दिया और यहाँ वहाँ के बातें करने लगा। काफ़ी देर हो चुकी थी। अचानक मैंने देखा उसका चेहरा मेरी कंधे से टकराया। उसकी आंखें बंद हो चुकी थी, वह सो चुकी थी। मैंने इसके चेहरे को अपने हाथों में पकड़कर अपने सीने पर रख दिया। फिर उसके शरीर को अपने सीने से लगा लिया, जिससे उसके सोने में दिक्कत ना हो। मेरी आंखें में नींद का नामो निशान नहीं था। मैं फिर से फ़ोन देखने लगा। अगले तीन घंटों तक मैं फ़ोन देखता रहा। इन तीन घंटों में मोनिका कई बार ही हिली और उसका सर मेरे सीने से नीचे खिसकता, लेकिन मैं हर बार मैंने उसे संभाल लिया। वह एक मुलायम सी गुड़िया की तरह मेरी बाहों में थी, जिसे गले से लगाकर मैं भी चैन की नींद सो गया। वह किसी नशे की तरह मेरे दिलो दिमाग में चल रही थी। अगले दिन मैं सुबह उससे पहले जाग गया और रसोई में जाकर उसके लिए अनानास का जूस बनाने लगा। इन दिनों में उसे बहुत कमजोरी महसूस होती होगी, वह खुद तो अपना ध्यान रखेगी नहीं। जूस लेकर मैं कमरे में गया। वह अभी भी चैन की नींद सो रही थी। उसे उठाते हुए मैंने कहा, यह लो जूस तुम्हारे लिए। उसने धीरे से आंखें खोली और जूस को देखकर मुंह बनाते हुए बोली, सुबह सुबह यह कौन पीता है, मुझे चाय पीने की आदत है। मैंने कड़क आवाज़ में कहा, चाय नहीं मिलेगी, अब अगले कुछ दिन तुम्हें यही पीना है। वह मेरी तरफ देखते हुए मुंह बनाकर जूस पीने लगी। कुछ देर बाद मैं तैयार होकर नाश्ते की टेबल पर आया तो हमेशा की तरह वह पहले से बैठी नाश्ता कर रही थी। दोस्तों, अगर आपको आगे का पार्ट।
आगे का पार्ट चाहिए तो ये कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना आगे का पार्ट जल्दी चाहिए।